मंच पे मौजूद पंजाब आम आदमी पार्टी के प्रधान सरदार भगवन्तमान जी, लीडर ओफ ओपोजीशन हरपाल चीमा जी, हमारे पंजाब के प्रभारी सरदार जर्नेल सिंग जी, सेह प्रभारी रागव चड़्डा जी, यहां पे आये वे सभी आम आदमी पार्टी के कारेकरता, सभी मीडिया के साथ ही, और आज मीडिया के जरिये पूरे देश भर में, और पंजाब के कोने कोने में जो भी लोग ये कारेकरम देख रहे हैं, सब लोगों को मेरा नमशकार, सब को मेरा सत्स्रियकाल, आज पंजाब के लिए एक एतिहासिक दिन है, कई माईनों में एतिहासिक दिन है, पंजाब में आम आदमी पार्टी का सीम चेहरा कौन होना चाहिए, इसका हर पंजाबी को, हर पंजाब के व्यक्ति को बड़ी बेसबरी से इंतजार है, कई महीनों से लोग, मैं जहां भी जाता था, एक ही प्रश्न पूछते थे, जि दूला कौन है, आम आदमी पार्टी का सीम चेहरा कौन है, तो मैं सब को यही कहता था, सबर रखो, सबर का फल मीठा होता है, आपको हम ऐसा चेहरा देंगे, जिस पे हर पंजाबी को गर्व होगा, तो आज वो घड़ी आ गई है, उसका एलान करने की, हमने सीम चेहरा ढूंडने के लिए एक अलग प्रक्रिया की, पंजाब के अंदर हमने देखा की, दूसरी रवायती पार्टियां जो हैं, कोई अपने बेटे को सीम चेहरा बना देते हैं, कोई अपने बहू को बना देता है, कोई अपने घर के आदमी को बना देता है, भग्वन्तमान जी मेरे छोटे भाई है, मैं अगर खुद भग्वन्तमान जी का नाम डिक्लेयर कर देता, तो कहते है केजरी वाल ने अपने भाई को बना दिया केजरी वाल ने भाई भतीजा वाद करा है जैसे दूसरी पार्टियां करती है वैसे केजरी वाल ने करा तो हमने का नहीं ऐसे नहीं करेंगे हम पंजाब के तीन करोड़ लोगों से पूछेंगे कि आप बताओ कि पंजाब का CM चहरा कौन होना चाहिए तो पिछले हफते हम लोगों ने एक फोन नंबर जारी किया और हमने का आप कॉलिंग कर सकते हो आप वाटसेप मेसेज भेज सकते हो आप SMS भेज सकते हो तो हमारे पास 21,69,437 में रिस्पॉंस आए लगबग 21,69,437 लोगों ने अपने रिस्पॉंस दिये तो एक चीज तो सारे सर्वे भी यह दिखा रहे हैं और महौल भी यह बता रहा है कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनने जा रही है तो जो CM चहरा अब ऐलान होगा वो एक तरह से पंजाब का अगला CM बनने जा रहा है तो पंजाब के लोगों ने अपना अगला सीम किसे चुनाएं ये जो 21,69,000 वोट आए जो लोगों ने अपने रिस्पॉंस दिये उसमें कई लोगों ने मेरा नाम डाल दिया मैंने शुरू में क्या दिया था भी मैरे इसमें नहीं हूं तो उन वोट्स को हमने इन्वैलिड ड कर दिया उन सारे वोट्स को जो बचे उसमें 93.3 परसेंट लोगों ने सरदार भगवन्त मान रहा है